हेलो दोस्तों, स्वागत है, मैं हूं टू टेन और आ गया है एक और बिल्कुल नया वीडियो। तो लास्ट कुछ दिनों से मैंने वीडियो नहीं बनाया था, उसके लिए सॉरी। इसी बीच जो भी हुआ है मैं उसके बारे में डिस्कस करूंगा और साथ ही साथ बहुत सारे कमाल के न्यूज और अपडेट्स है हमारे पास, उसको लेकर हम डेफिनेटली बात करेंगे। और एक और चीज, जब भी मैं वीडियो नहीं बना पाता तब मैं मोस्टली न्यूज और अपडेट्स को कवर कर देता हूँ मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट में, इसलिए अगर हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो जरूर कीजिएगा। एनीवे, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले हम सोनी ये को लेकर ही स्टार्ट करेंगे क्योंकि उसको लेकर एक खास अपडेट हमारे पास है। तो रिसेंटली आईजीएन इंडिया सोनी ये से एक इंटरव्यू किए हैं और यहाँ पर कुछ ऐसे सवाल पूछा गया है जो काफी खास है और इन सभी सवालों का जवाब हम भी जानना चाहते हैं। तो ऑब्वियसली फुल इंटरव्यू के बारे में मैं बात नहीं कर पाऊंगा, इस वजह से मैं कहूंगा कि अगर आपको फुल इंटरव्यू देखना है तो आईजीएन के इंडिया के वेबसाइट में चले जाइए, वहां पर आपको मिल जाएगा। मैं यहाँ पर सिर्फ गिने चुने कुछ सवालों का ही डिस्कशन कर देता हूँ जो कि आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर पहला जो इंपॉर्टेंट सवाल है वो देख के इंपॉर्टेंट नहीं लग सकता, लेकिन वो ऑब्वियसली एक इंपॉर्टेंट सवाल है, वो है कि टू थ्री फोर सीजन्स को एक साथ ही क्यों बैक टू बैक टेलीकास्ट किया गया। और इस सवाल के जवाब में ही हमें एक दूसरे सवाल के जवाब में मिल जाता है जो है कि सीजन वन के बाद सीजन टू आने में इतना वक्त क्यों लगा। तो सोनी ये ने यहाँ पर बताया है कि सीजन वन बस एक टेस्टिंग टेलीकास्टिंग था, मतलब इंडिया में एनिमे पॉपुलर होना स्टार्ट हुआ है वो अच्छी बात है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि टीवी में एनिमे आने के बाद उसे तुरंत टीआरपी मिलना भी स्टार्ट हो जाएगा। और उन्होंने देखा कि नरूटो को काफी अच्छा खासा ही सपोर्ट मिला है, इस वजह से सीजन टू वापस आया और वापस आया तीन नए सीजन प्रीमियर के साथ। और एक और सवाल जो आपके मन में हो सकता है वो है टाइमिंग को लेकर, क्योंकि आपने देखा ही होगा कि सीजन टू थ्री फोर रात नौ बजे टेलीकास्ट हुआ था, उसके बाद अब रिपीट टेलीकास्ट को तो रात दस बजे को शिफ्ट कर दिया गया है। इसे देखकर बहुत सारे लोगों को लग सकता है कि इतने रात में क्यों टेलीकास्ट होता है। इसका बेसिक रीजन ही है कि ऑब्वियसली उनका टारगेट ऑडियंस अलग है, ज्यादा रात को ज्यादा मैच्योर ऑडियंस, और मुझे नहीं लगता कि इसके ऊपर हम सवाल उठा सकते हैं। और उन्होंने हमारे साथ एक कमाल का डेटा भी शेयर किया है जहां पर हमें साफ साफ देखने को मिल रहा है कि नरूटो का ऑडियंस है 18 मिलियन पीपल, और ये डाइवर्स ऑडियंस यानी कि different kind of male demographic age groups, यानी कि तेरह से तीस साल के एज ग्रुप में भी टॉप फाइव शोज में से एक है, और इनके अंदर थर्टीन परसेंट है मैच्योर ऑडियंस। मतलब आप कह सकते हैं कि जिस टारगेट को लेकर नरूटो आगे बढ़ रहा है उस टारगेट में वो काफी अच्छे लेवल पर है और इन फ्यूचर हमें इसी वजह से ही और चार सीजन देखने को मिलेगा। और एक और सवाल रह जाता है कि इन फ्यूचर और कौन कौन से एनिमे हमें देखने को मिलेगा। इस सवाल का भी जवाब हमें मिला है। अभी भी चीजें बस प्लानिंग के अंडर में है, बहुत सारे एनिमे का लाइसेंस अभी भी अंडर नेगोशिएशन है, इसलिए कहा नहीं जा सकता डेफिनेटली कौन सा एनिमे आएगा। इसी वजह से ही उन्होंने कहा है कि जब भी कोई एनिमे का डील साइन हो जाएगा तब वो लोग उस एनिमे को लेकर अनाउंसमेंट कर देंगे। एनीवे, हमने बहुत बात कर लिया सोनी ये और नरूटो के अपडेट को लेकर। इसके बाद हम क्रंची रोल को लेकर एक अपडेट के बारे में बात करेंगे। तो क्रंची रोल वैसे भी अपने ग्लोबल टाइटल्स को एक्सपैंड करने में बिजी है और इसी बीच फाइनली क्रंची रोल ने अवेलेबल किया है एक एनिमे वो भी सीजन वन से हिंदी डब में, एक अच्छा एनिमे और इस एनिमे का नाम है the case study of Vanitas. तो ये काफी अच्छा एनिमे है, मैं आप लोगों को डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा। मुझे काफी अच्छा लगा ये देख के कि फाइनली एक अच्छा एनिमे सीजन वन से आ रहा है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम वो लोग अच्छे एनिमेस को सीक्वल से ही लाते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे एक छोटा सा रिमोट को लेकर। तो सुनने को ये आया है कि रिसेंटली एक टीवी नेटवर्क ने खरीदा है वन पीस का लाइसेंस। तो ये नेटवर्क कौन सा है इस बारे में हमें नहीं पता, हमने बहुत सारे ऑफिशियल से भी पता किया है, कोई भी हमें जवाब नहीं दे रहे हैं। इवन अभिषेक दत्त सर जो कि अभी निक किड्स क्लस्टर में है, उनसे भी हमने पता किया है, उन्होंने कहा है कि वो भी पता कर रहे हैं कि किसने वन पीस का लाइसेंस खरीदा है। अगर ये न्यूज सच है तो फिर ये काफी बड़ी बात है, लेकिन मैं कहूंगा कि अभी के लिए इसे र्यूमर के हिसाब से ही रहने देते हैं। इन फ्यूचर अगर मुझे इसके बारे में कोई अपडेट मिलता है तो फिर मैं आपको डेफिनेटली अपडेट कर दूंगा। इसके बाद जान लीजिए जी कैफे पर आने वाला है एक और नया एनिमे हिंदी डब में। मतलब आप देख ही सकते हैं कि एक के बाद एक नया एनिमे वो लोग बस लाते ही जा रहे हैं। प्रॉब्लम सिर्फ यही है कि कुरोजुका की तरह ही कोई भी एनिमे उतना ज्यादा रिकॉग्नाइज्ड नहीं है। तो इसके बाद जो एनिमे आने वाला है उसका नाम है गुइन सागा और ये कल यानी कि ट्वेंटी फोर्थ फरवरी से स्टार्ट हो चुका है। टाइमिंग एनिमे के लिए हमेशा ही सेम होता है, हर मंडे टू फ्राइडे दोपहर दो बजे। इसके बाद ये भी जान लीजिए ईटीवी बल भारत भी अब से एनिमे लाने वाले हैं और अभी के लिए उनका टारगेट है studio Ghibli animes and films. अभी के लिए वो लोग जो लाने वाले हैं अपना पहला स्टूडियो घिबली एनिमे वो है Ronia the robber's daughter. Start होने वाला है थर्ड मार्च दोपहर चार बजे से। इसके बाद हम बात करेंगे सोनिक के एक अपडेट को लेकर। तो हाँ, मैंने लास्ट वीडियो में कहा था कि सोनिक एक नया एनिमे लाएगा और मोस्ट प्रोबेबली वो कोई पुराना रिटर्निंग शो होगा, लेकिन अभिषेक दत्त सर से बात करने के बाद हमें फिर से पता चला है कि कोई भी पुराना एनिमे लौटेगा नहीं, बल्कि आएगा कोई नया एनिमे, क्योंकि मोस्ट ऑफ द पुराने एनिमे का जो लाइसेंस है वो है नहीं और जो एनिमे आएगा वो होगा पीजी थर्टीन। इसके बाद भी एक और एनिमे आएगा एक डिजिटल प्लेटफॉर्म में और वो 15 प्लस एज कैटेगरी का होगा। मतलब हम निक से भी अच्छे एनिमे का उम्मीद कर सकते हैं। इसके बाद एक और अपडेट जान लीजिए, एनिमैक्स जो कि सिर्फ जियो के प्लेटफॉर्म पर ही अवेलेबल है उस पर भी इंग्लिश सबटाइटल में एनिमे आना भी स्टार्ट हो चुका है। और आप में से जो लोग ऑनलाइन में टीवी देखना पसंद करते हो वो लोग डेफिनेटली जियो टीवी पर एनिमैक्स को देखिएगा जरूर। तो इसके बाद है एक कार्टून नेटवर्क इंडिया का अपडेट। तो मैंने देखा है कि लास्ट वीडियो में कई सारे लोग मुझे comment सेक्शन में आके बोल रहे थे कि ड्रैगन बॉल जी काई के बाद और तीन एनिमे आएगा। हाँ, ये सच है, लेकिन मैं इस बारे में बात नहीं करना चाहता था क्योंकि ये कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन था, लेकिन क्योंकि ये अब फैल चुका है इसलिए मैं इसके बारे में थोड़ा बहुत बात कर देता हूँ। और हाँ, सबसे पहली बात, जो तीन एनिमे आएगा वो तभी आएगा जब ड्रैगन बॉल जी काई को अच्छा खासा सपोर्ट मिलेगा। और एक और चीज, तीन एनिमे मोस्ट प्रोबेबली रिटर्निंग एनिमे होगा। एक होगा योकाई वॉच और दो बाकी एनिमे का नाम मैं बताने नहीं वाला, आप लोग खुद गेस कर लीजिएगा। और एक और चीज, सिर्फ एनिमे नहीं बल्कि बहुत सारे अलग Cartoon Network type of shows का भी रिटर्निंग हमें देखने को मिलेगा। बहुत सारे क्लासिक शोज भी लौटेगा और साथ ही साथ डीसी शोज का भी चेंजेस हमें देखने को मिलेगा। आप लोग तैयार रहिएगा, कार्टून नेटवर्क इंडिया इस साल बहुत कुछ करने का प्लान कर रहे हैं। अगर सक्सेसफुल होता है तो फिर हमें बहुत कुछ देखने को मिल सकता है। एनीवे, इसके बाद हम बात करेंगे दो तीन एक्स्ट्रा छोटे मोटे अपडेट्स को लेकर। सबसे पहली बात, पीवीआर ने स्वॉर्ड आर्ट ऑनलाइन का new movie Scares of Deep Night को बहुत बार कैंसिल किया है, लेकिन फाइनली उन्होंने एक डेट अनाउंस कर दिया है, अप्रैल 14 को ये पीवीआर थिएटर्स में आएगा। मैं एक बार फिर से रीनोटिफाई कर देना चाहूंगा, सुजुमे एनिमे फिल्म भी इंडिया में रिलीज होगा अप्रैल 21 को। इसके बाद मैं एक छोटा सा इरेलीवेंट अपडेट को लेकर बात कर देना चाहूंगा। मुझे पता है आप लोग उतना ज्यादा केयर नहीं करोगे, फिर भी जान लीजिए सोनी लीव ऐप पर क्रंचीरोल एनिमे अवार्ड्स स्ट्रीम होगा फोर्थ मार्च दोपहर तीन बजे से। और यही था आज का न्यूज और अपडेट्स गाइस। अगर आज के न्यूज और अपडेट्स रिलेटेड कोई भी सवाल आपको नीचे comment सेक्शन में पूछना है तो फिर उसे जरूर पूछिएगा, मैं उसका जवाब देने की पूरी तरह से कोशिश करूंगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आगे एक और नए वीडियो के साथ।